एक्षा आशा अपेक्षा अकांग्षा यही सब मानव समाज के चालक होते हैं नहीं जदी कोई आप से पूछे कि आप कौन है तो आपका उत्तर क्या होगी विचार कीजिए आप तुरंत ही जान पाएंगे कि आपकी एक्षा ही आपके जीवन की व्याकह है कुछ पाने से मिरी सफलता कुछ ना पाने से मिरी निशफलता ही आपका परीज और से लिए स्वेंग बीतर से मरते हैं किल तो अपनी क्छाओं को नहीं मार पात लिए इक्छाओं उन्ने दोडाती हैं जिस प्रकार मरिक्तरशना अमरिक को दोडाती जो परंतु इनी इक्षाओं के गर्प में ही ज्ञान का प्रकाश की कैसे जब इक्षाओं अपून रहती और तूटती तब वहीं से ज्ञान की किरन प्रवेश करती है मनुष्य के रिदेन ना ये कथा नहीं है केवल एक्षाओं के संघर्श की नहीं है केवल महत्व कांक्षाओं से जन्म लेने वाले भयावय रक्त पात की ये कथा है एक्षाओं के गर्प से उदित होते हुए क्यान की मैं वासुदेव प्रिश्ट आप सभी को निमंत्रन देता हुए इस यात्रा पे चलने का जो जीवन का बर्म सिखाएगा मनुष्य का धर्म सिखाएगा कीचर्ट से उठकर कमल बनने का कर्म सिखाएगा और इस यात्रा का नाम है महा भारत इस संसार में आने वाला प्रतेग बालक संपून तह संसकार रहित होता है उसके अंतर पर ना किसी अच्छे संसकार के चिन अंकित होते हैं ना ही बुरे संसकार के अर्थात जन से बालक में ना कोई गुण होता है और ना ही कोई दोश तो ये दोश अथवा गुण किस प्रकार प्राप्थ होते हैं? क्या हमने कभी विचार किया है? जो बात माता पिता के मुख से निरंतर सुनी जाती है वही बात उनकी संतानों के हृदे का संसकार बनती है जैसे किसी गाउ में नदी तट सक एक पक डंडी बन जाती है केवन उस मार्ग पर बार बार चलने के कारण अर्थात माता पिता के हृदे की एक्छाएं उनकी संतानों के हृदे का दोश अथ्वा गुण बनकर जन लेती है क्या ये सत्ते नहीं? पर फिर भी जब उनकी संतानों में कोई दोश दिखाई देता है तो माता पिता आश्चर्य और दुख से भर जाते माता पिता का हृदे ये प्रश्ण करता है कि उनकी संतानों में ये कूश अंसकार आये कहां से सत्ते तो यही है कि माता पिता अपनी संतानों को अंजाने में ही कूश अंसकार के बीज दे देते हैं जो उनके संतानों की हुरुदे भूमी पर कू संसकार का व्रिक्ष बनकर उठता है, अर्थात अपनी संतानों को सू संसकारी और धर्म मैं बनाने की आशा रखने वाले प्रतेक माता पिता को प्रथम, अपने हुरुदे की एक्छाओं पर अंकुष रखना क्या निवारे नही पिता सदा ही अपने संतानों के सुख की कामना करते, उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का प्रेश्न करते रहते जिस मार्क पर पिता स्वेम चला है जिस मार्क के कंकर पत्थर को स्वेम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूप को स्वेम जाना है उसी मार्क पर उसका पुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिता की निसन देख, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूल ही जाते कौन से प्रश्ण? प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्ग बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनोतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेक संतान अपने माता पिता की छवी होता है? हाँ, संतानों को संसकार तो अवश्य माता पिता देते हैं किन्तू हीतर की शंता भीतर की शंता तो इश्वर देते तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा तीसरा प्रश्ट क्या जीवन के संघर्ष और चुनौतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रते एक नया प्रश्ट एक नये उत्तर का द्वार नहीं खोलता तो फिर संतानों को नयने प्रश्टनों संघर्षों और चुनौतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाप करना कहलाएगा या आनी पहुँचाना अधार जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है वैसे संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नई संघर्षों के साथ जूजने के लिए मनों बल वज्ञान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा तो एम विचार कीजे पूर्वजों की एक्छा आशा महत्व कांग्छा क्रोध बैर प्रतिशोध यही सा बाने वाली पीडी की दरोहर बनते माता पिता अपनी संतानों को देना तो चाहते हैं समस्त विश्व का सुक पर देते हैं अपनी तीडाओं की संपत्ति देना चाहते हैं अम्रित पर साथ ही साथ विश्व का घड़ा भी भर देते हैं आप विचार कीजे आपने अपनी संतानों को क्या दिया आज तक अवश्य प्रेम ज्यान संपत्ति आदी दिये पर क्या साथ ही साथ उनके मन को मेल से भर देने वाले पूर प्रह नहीं दिये अच्छे बुरे की पूर मिर्धारित व्याख्याई नहीं दिये व्यक्ति का व्यक्ति के साथ, समाजों का समाजों के साथ, राष्ट का राष्ट के साथ संघर्ष, क्या इनी पूर ब्रहों से निर्मित नहीं होते? हत्या, मृत्यू, रक्तपात, क्या इनी पूर ब्रहों से नहीं जनते? अरथात, माता पिता अपनी संतानों को जन के साथ मृत्यू का दान भी देते हैं प्रेम के प्रकाश के साथ साथ घृना का अंधकार भी देते हैं और अन्दकार मन का प्रुदे का हो या वास्तविक हो उससे केवल भय प्राप्थ होता है केवल भय स्वयम विचार की दिए मनुष्य का स्वभाव है कि वो स्वयम को अपने परिवार को अपनी संतानों को अधिक्तम सुख प्राप्थो ऐसी इक्षा रखता है इसी कारण से हम सदा श्रम और कष्ट से अंतर रखते हैं विश्राम और सुविधाओं को बढ़ाने का प्रयास करते हैं स्वैम, अपने जीवन का विचार कीजिए, क्या ये सत्य नहीं, कि हम अपनी संतानों के लिए सदा ही विश्राम और सुविधा का आयोजन करते हैं, पर क्या कभी सोचा है, केवल विश्राम से क्या लाप्राप्थ होता है, केवल सुख और सुविधा जिने प्राप्थ हो, उन चुनोतियों का सामना करती है तो अधिक तेजस्वी बनती है यह हम सब का अनुभव है पर हम शायद यह भूल जाते कि मन और आत्मा को जब कठिनाईयां प्राप्थ होती हैं तब वे भी अधिक बल्वान होती हैं अर्थार जब भी हम अपनी संतानों को श्रम और दुख से द स्वयम विचार कीजिए कि अधिक अधिक तंतानों के भविष्चे को सुख से भरने का प्रेत्न करना यही हर माता पिता का प्रथम करतव्य होता है जिने आप इस संसार में लाएं और जिनके कर्मों से यह जगत आपका अधी परीचे पाएगा भविष्चे में उनके भविष्चे के सुख की योजना करने से अधिक महत्व और हो भी क्या सकता है किन्तु सुख और सुरक्षा क्या यह मनुष्चे के कर्मों से प्राप नहीं होते माता पिता के दिये हुए अच्छे या बुरे संस्कार उनकी दी हुई योग्य अथ्वा योग्य शिक्षा क्या आज के सारे कर्मों का मूल नहीं संस्कार और शिश्चा से बनता है मनुष्य का चरित्र अखात माता पिता अपनी संतानों का जैसा चरित्र बनाते हैं जैसा ही बनता है उनका भविश्च किन्तु फिर भी अधिकतर माता पिता अपनी संतानों का भविश्य सुरक्षित करने की चिंता में उनका चरित्र निर जो माता पिता आपने संतानों के भविष्य की चिंता करते हैं उनकी संतानों को कोई लाब नहीं होता है विकिनकु जो माता पिता आपने संतानों के भविष्य की नहीं उनके चरित्र का निर्मान करते हैं उन संतानों की प्रशस्ति समस्त संसार करता है स्वयम विचार कीजे एक ही गुरु के पास शिक्षा प्राप्त करने वाले सारे शिष्षे एक समान विद्या प्राप्त नहीं कर पाते सारे शिष्षे गुरु की बाते तुनते हुए अवश्य दिखाई देते हैं उनकी पूजा करते हुए दिखाई देते हैं किन्तु एक समान विद्याप्राप्त नहीं कर पाते हैं क्या कभी विचार किया है ऐसा क्यों होता है सकते तो यह है कि विद्याप्राप्त ना कर पाने वाले शिश्य समर्पन का दिखावा तो करते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक अर्थ नहीं समझ पाते हैं गुरू के चड़नों में फूल चढ़ाने से अथ्वा गुरू का आदेश मानने मात्र से क्या समर्पन तिद्ध होता है नहीं समरपन का वास्थविक अर्थ है जब गुरू के प्रती मन में कोई संदेह न रहे गुरू के मुख से आदेश निकले उससे पूर्व शिश्य उसकारे को पूरा कर दे गुरू के विचारों के साथ शिश्य के विचार एक हो जाए जिस्ष्य जब तक अपने गुरु में भ्रम्मा विश्णु महेश इनके रूप ना देख ले तब तक उसका समर्पन तक ते नहीं है बास्तव में समर्पन किसी कार्य का नाम नहीं है समर्पन तो रुदे की भावना और मन की स्थिती का नाम है कि अर्फार हमारे अज्ञान में क्या दोश केवल हमारे मन का नहीं तो आएं विचार की कि अग्यान प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है यह हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया मनुष्य का मन सदा ही ज्ञान प्राप्ति में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्षा हो जाती है कभी पढ़ाय हुए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है नहीं क्या ऐसा नहीं होता न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समर्पन से निर्मित होती है समर्पन मनुष्य के अहंकार का नाश करता है इर्शा महत्व कांग्षा आदी भावनाओं को दूर कर प्रदय को शांत करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्यान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ज्यान का हो या जीवन के ज्यान का या गुरु कुल में प्राप्थ होने वाले ग्यान का उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? सोयम विचार कीजे शेष्ट चता का क्या अर्थ है? शेष्ट चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ग्यान प्राप्त करना अर्थात मुल्ले इस बात का नहीं कि सोयम कितना ग्यान प्राप्त किया मुल्ले इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्ने लोगों से कितना अधिक है अर्थात श्रेष्टता की इक्छा ज्यान प्राप्ति को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिम कब होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोष, ठीड़ा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तु स्ट्रेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योग्य है वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इक्षा से नहीं मात्र आत्मा की त्रिप्ती हे तो कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्क पर किसी अन्ने सिस्परधा नहीं होती स्वयम अपने आप सिस्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राप्त हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तु जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जब जब मनुष्य के दामने कोई विकट शती आती है है तो मनुष्य इस मर् exfol to process राट्षना करता है इस करके समख याट्षना करता है कि वो इस शती से उभरे किन्तु इस प्राट्षना का बाफ्विक रूप क्या क्या ये हमने कभी विचार किया प्रार्थना का अर्थ है अपनी सारी आशंकाएं सारी चिंताएं सारे संकल्प विकल्प अपनी सारी योजनाएं उपर के तड़नों पर रख दे और फास अपने गर्म का फल क्या होगा इसकी चिंता ना करके घर्म के अनुदूद कर्म करना इश्वर की योजना को अपनी नियती मालने यही प्रार्थना है ना किन्तु इश्वर की योजना को समझ पाना क्या संभव है वो योजना तो हमारे कार्यों के परिणाम के रूप में प्रकट होती है सदा है किन्तु यदि कोई कर्मों का ही त्याग कर दे या वो प्रार्थना है वास्तव में कर्म ही जीवन और फल के प्रती मुह ना रखना ही सच्ती प्रार्थना जो प्रार्थना कर्म में बाधा बन जाए मनुष्य को कार्य ही ना करने दे वो प्रार्थना है या पराजय त्वाइम विचार की मनुष्य के जीवन का चालक है भय मनुष्य सदा है भय का कारण भून देता है जीवन में जिन मार्गों का हम चुनाव करते हैं वो चुनाव भी हम भय के कारण ही लेते हैं किन्तु क्या ये भय वास्तविक होता है विचार कीजिए हुआ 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 है एक आर्थ है आने वाले समय में विपत्ति की कल्पन है किन्तु समय का स्वामी कौन है हम समय के स्वामी थेना हमारे सथ्रु या प्रदिसपर्धी है समय तो इश्वर के आधीन चलता है तो क्या यदि कोई आपको अनी पहुंचाने के के लिए केवल योजना बनाता है वो वास्तव में आपको हानी पहुंचा सकता है नहीं किन्तु भय से भरा हुआ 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 हमें अधिक हानी पहुंचाता है क्या ये सत्य नहीं अधिपग्ठी के समय भय भीत रिदय अयोग्य निर्णे करता और विपठी को अधिक पीडा दायक d日 फास्तु बश्वात के भरा हुआ हुआ विपत्ती के समय को भी सरलता से पार कर जाता है अर्थात जिस कारण से मनुष्य रिदय में भय को स्थान देता है भय ठीक उससे विप्रीद कारे करता है क्या इस सत्य नहीं स्वयम विचार कीजिए जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याग कर दुर्गुणों को अपनाता है बस्तुदा मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्मविश्वास नहीं होता है आत्मविश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्मविश्वास है क्या हम जब मनुष्य यह मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय धूडने लगता किंतु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते ठीक जैसे वियायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेक तंगर्ष के साथ उसका उस्ताह पड़ता है अर्थात आत्मों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की ठिथी जीवन को देखने का दृष्टी कोंड मात रह और जीवन का दृष्टी कोंड तो मनुष्य के अपने वश में होता है स्वयम विचार कीजे जब अपने किसी अच्छे कारे के उत्तर में दुख प्राप्थ होता है अथ्वा किसी को उसके दुष्ट कारे में सुख मिलता है तो मन अवश्य ये विचार करता है कि अच्छा कारे करने का धर्म के मार्ग पर चलने का तात्पर्रे क्या है पर दुष्ट आत्मा को क्या प्राप्त होता है ये भी देखिए दुष्टता करने वाला रिदय सदा चंचर रहता अकुलाता है रहता मन में सदा नए नए संघर शुत्पन होते हैं अविश्वास उसे जीवन फर दोड़ाता है क्या ये सुख है जब भी धर्म पे चलने वाले अच्छा कारे करने वाले सब चरित्र वेक्ति का रिदय शांत रहता है परस्थितियां उसके जीवन के सुख में बाधा नहीं बनते समाज में सम्मान और मन में संदोश रहता है सदा अर्थात अच्छा बरताव भविश्य में किसी सुख का मार्ग नहीं अच्छा बरताव स्वयम सुख अथ्वा बुरा बरताव भविश्य में किसी दुख का मार्ग नहीं अधर्म उसीक शण दुख उत्पन करता है हर्म से सुख नहीं हर्म स्वयम सुख जब किसी व्यक्ति को किसी घटना में अन्याय का अनुभव होता है तो वो घटना उसके अंतर को जग जोर देती समस्त जगत उसे अपना शत्रू प्रतीत होता है अन्याय लगने वाली घटना जितनी बड़ी होती है मनुष्य का हर्दे भी उतना ही अधिक विरोध करता है उस घटना के उत्तर में वो न्याय मांगता है और ये योग्य भी है वास्तव में समाज में किसी भी प्रकार का न्याय वेक्ति की आस्था और विश्वास का नाश है किन्तु ये न्याय क्या है न्याय का अर्थ क्या है अन्याय करने वाले को अपने कारे पर पश्चा ताफ हो और अन्याय भुगतने वाले के मन में फिर से विश्वास जगे समाज के प्रति इतना ही अर्थ हैना न्याए का किंतु जिसके रुदे में धर्ब नहीं होता वो न्याए को छोड़कर बैर और प्रतिशोध को अपनाता है इंसा के बदले प्रति हिंसा की भावना लेकर चलता स्वैम भोगे हुई पीड़ा से कई अधिक पीड़ा देने का प्रेत्न करता है और इस मार्क पर चलते अन्याय को भुगतने वाला स्वैम अन्याय करने लगता शीग्र ही वो अपराधी बन जाता है अर्थात न्याय और पतिशोद के बीच बहुत कम अंतर होता है और इसी अंतर का नाम है धर क्या ये सत्य नहीं? स्वैम विचार कीजिए देखती को जब उसके अपराध का दंड मिलता है तब कभी-कभी उस न्याय को देख कर मन को चोड़ता है प्रश्ण उड़ता है रिदे में कि जब वो अपराध हुआ था तब वेक्ती भिन्य था उसके पश्चाद उसने इतने पश्चा ताप किये स्वैम में इतना परिवर्तन किया फिर उसे दंड क्यों मिले? पर जहां अघात होता है वहां प्रत्य अघात भी होता है जैसा कर्म जैसा फल जदी किसी को प्रेम दोगे तो सुख प्राक्त होगा जदी किसी की हत्या करोगे तो मृत क्यों दंड मिलेगा जैसा कारे वैसा ही न्याय तो फिर प्राश्चत और पश्चात आपको कोई मूले नहीं है अवश्य है मूले प्राश्चित और पश्चाताप मनुष्य की आत्मा को बलवान करता है आने वाले दंड को स्विकार करने के लिए मनुष्य को तैयार करता है अर्थात बिना प्राश्चित के दंड स्विकार करने का कोई मूल्य है कोई मिचार केजे मनुष्य के रुदय में भय का सामराज्य रहता है सदा कभी संपत्ति के नाश का भय कभी अपमान का भय कभी अपनों से छूट जाने का भय इसलिए भय का होना सबको स्वाभाविक ही लगता है क्या कभी विचार किया है जो स्थिती अत्वा वस्तू भय को जन्द देती है क्या वहीं से वास्तव में दुखाता है नहीं ऐसा तो कोई नियम नहीं और सबका अनुभव तो ये बताता है कि भय धारन करने से भविश्य के दुख का निवारन नहीं होता भय केवल आने वाले दुख की कल्पना मात्र ही है वास्तविक्ता से इसका कोई संबंध नहीं है तो क्या ये जानते हुए भी कि भय कुछ और नहीं केवल कल्पना मात्र ही है इससे मुक्त होकर निर्भय बन पाना क्या बहुत कठिन है अवश्य विचार कीजेगा जपनों और पूर्व अभासों के अधार पर हम भविष्चे के सुक दुख की कल्पना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु कल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुंचती है यह प्रश्ठ हम कभी नहीं करते हैं सत्य तो यह है कि संकट और उसका निवारन ताथ जन से व्यक्ति के लिए और प्रिष्टी के लिए नहीं आप अपने भूत का स्वरण कीजिए यहीं हास को देखें आप तुरंथ ही यह जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ती भी जन लेती यहीं तो जगत का चलन है वस्तुत संकट यहीं शक्ती के जन का कारण है प्रतेक वेक्ति जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक चमकता है आत्म विश्वास्ते अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अपितु विश्व के लिए भी क्या यह सकते नहीं वास्तव में संकट का जन में है एक अफस्तर का जन अपने आपको बदलने का अपने विचारों को उचाई पर करने का अपने आत्मा को बलवान और ज्यान मंदित बनाने का जो यह कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो यह नहीं कर पाता वो तो स्वय में एक तंकट है विश्व के लिए विचार कीजिए जीवन का हर रुक्षण निर्णे का रुक्षण होता है प्रतेक पत पर दूसरे पत के विश्व में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनश्य से भर जाता है निर्णे का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्ता निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए नहीं केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविष्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है कि स्वयम विचार कीजिएगा कि मिर्ने के एक्षण में हम सदा है किसी अन्ने के सुझाव तूचना मंत्रना या परामर्ष को आधार बनाते हैं और हमारे भविष्य का आधार हमारे आज दिये गए निड्ने के उपर होता है तो क्या हमारा भविष्य किसी अन्ने के परामर्ष किसी अन्ने के सुझाव का फल है क्या हमारा संपून जीवन किसी अन्ने की बुद्धी का परिनाम क्या हमने कभी विचार किया है तब का अनुभव है कि भिन भिन लोग एक ही स्थिती में भिन भिन परा मश्च देते हैं मंदिर में खड़ा भग कहता है कि दान करना चाहिए और चोर कहता है यदि अफसर मिले तो इस मूर्ती के श्रिंगार चुराद धर्म से भरा रिदे धर्म मैं सुझाव देता है और अधर्म से भरा रिदे अधर्म का परामर्ष देता है धर्म मैं सुझाव का स्विकार ही मनुष्य को सुख की और ले जाता है किन्तु ऐसे परामर्ष का स्विकार करना तभी संभव होता है जब रिदे में धर्म कि अर्थात किसी का सुझाव अत्वा परामर्ष्ट विकार करने से पूर त्वयम अपने रुदे में धर्म को साफित करना क्या आवश्चक नहीं त्वयम विचार कीजिए मनुष्य के सारे संबंधों का अधार है अपेक्ष्चा पती कैसा हो जो मेरा जीवन सुख और सुविधा से भर दे पत्नी कैसी हो जो सदेव मेरे प्रती समर्पित रहे तंतान कैसी हो जो मेरी सेवा करे मेरा अदेश माने मनुष्य मनुष्य उसी को प्रेम भी कर पाता है जो उसकी अपेक्षा पून करता है और अपेक्षा की तो नियती है भंगोना कैसे क्योंकि अपेक्षा मनुष्य के मस्तिश्क में जन ले थे कोई अन्य वेक्ति उसकी अपेक्षाओं के बारे में जान ही नहीं पाता पून करने की प्रमानिक एक्षा हो तब भी कोई मनुष्य किसी की अपेक्षाओं को पून नहीं कर पाता और वहाँ से जन्म लेता है संघर्ष सारे संबंध संघर्ष में परिवर्तित हो जाते पर मनुष्य अब एक्षा को संबंध का अधार ना बनाए और स्विकार करें केवल संबंध का अधार तो क्या ये जीवन स्वैमेव सुख और शान्ती से नहीं भर जाएगा स्वैम विचार कीजेगा कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आघात को अपने जीवन का केंद्र मान लेता पर क्या भवश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर निर्मित होते हैं नहीं जिस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रतं चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठ कर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवर्वत की जोटी तक पहुँचाती, नहीं, वास्तव नहीं, वो जैसे जैसे उपर चड़ता है, वैसे वैसे उसे नही नही चुनौतिया, नही नही विडम्बनाए, नही नही अवरोध मिलते, सत्ये गतपर वो अपने अगले गतपा निर्णे करता, सब्सक्राइब पर उसे अपनी योजनाव को बदलना पड़ता कहीं पुराणी योजना उसे खाई में न ढखेल दे वो परवत को अपने योगे नहीं बना पाता येवल स्वैम को परवत के योगे बना सकता है क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक शुनौती को एक अव्रोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग देता है तो वो अपने जीवन में खफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और स्थान की प्राप्त कर पाता अर्थाक जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वयम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही तफलता और सुख्का एक मात्र मार्ग नहीं स्वयम विचार कीजें सत्ता की लालसा सबके हृदे को घेरे रहती है प्रतेख विक्ति अपना एक राष्ट्र निर्मित करने का प्रेत्न अवश्य करता है फिर वो राष्ट्र कुरु राष्ट्र की भांती बहुत बड़ा हो या फिर अपने परिवार तक सीमित हो वो सत्ता प्राप्त करने का प्रेयास अवश्य करता है किन्तो सत्ता का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया है एक मनुष्य जितने अधिक लोगों के जीवन को प्रभावित कर सके जितने अधिक लोगों के जीवन की स्वतंतरता पर अंकुष रख सके उतनी ही अधिक सत्ता का अनुभव करता है वो सत्ता का वास्तविक रूप ही है अन्ने के जीवन पर स्वयम का प्रभाव किन्तु क्या वास्तविक प्रभाव प्रेम, दया, करुणा और धर्म से निर्मित नहीं होता जब भी मनुष्य का ठोरता और धर्म से सत्ता प्राप्त करने का प्रेत्न करता है तब वो दूसरों के हृदय में विरोध अथ्वा विद्द्रोह को जन देता है और परिणाम, परिणाम कुछ इस प्रकार हाँ, कुछ समय के लिए वो स्वैम को प्रभावी और शक्तिशाली अवश्य पाता है किन्तु वो वास्तविक सत्ता नहीं यही कारण है कि ब्रिगु और वशिष्ट जैसे रिश्यों की आज भी पूजा की जाती है रावन और फिरन्य कशुपु की नहीं इस पर तो आप विचार अवश्य करें सत्ते कहान तमे के आरम से ही मनश्य को एक प्रश्ण सदा पीडा देता कि वो अपने संबंधों में अधिक्तम सुख और कम से कम दुख किस प्रकार प्राप्त कर सकता है क्या आपके सारे संबंधों ने आपको संपून संतोष दिया है विचार कीजे हमारा जीवन संबंधों पर आधारित है हमारी सुरक्षा संबंधों पर आधारित है इसी कारण हमारे जीवन के सारे सुखों का आधार भी संबंध है किन्तु फिर भी हमें संबंधों में ही अधिकतर दुख क्यों प्राफ्त होते हैं तदा ही संगर्श भी संबंदों से ही उत्तपं क्यों हो जाते हैं. कभी विचार किया है? जब कोई फेक्ती किसी अन्य विच्थी के विचार अथ्वा कारे को स्विकार नहीं करता, उसने परिवर्टन करने का प्रेखन करता है. तो संखर्श दन लेता है. अद्धाद, जितना अधिक आस्विकार, उतना ही अधिक संहर, और जितना अधिक स्विकार, उतना ही अधिक सुर। क्या ये वास्तर विक्ता नहीं। यदि मनुष्य स्वेयम अपनी अपैक्षाओं पर अंकुश्य, अपने विचारों को पर कि reporting, किसी अन्य वेक्ति परीवर्तन करने का प्रेद्न ना कर स्वेयम अपने भीतर तो क्या संबंधों में संटोश प्राप करना इतना कठी अर्थात क्या सुकारही संबंध का वास्तवेकर्ठ नहीं हम विचार की लिए तो वेक्ति जब निकट आते हैं तो एक दूसरे केले सीमाएं और म्र्यादाएं निर्मित करने का प्र्य तुन अवश्चे करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे कि इन सारे संबंधों का अधार यहीं सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अंजाने में भी कोई अन्य विक्ति इन सीमाओं को तोड़ता है तो उसी क्षण हमारा कि वेढ़ इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है किया हमने कभी विचार किया थी चुझाद के थारा हम दूसरे वीक्ति को निर्ने करने की अनुमति नहीं दे अपना निर्ने उस वीक्ति पर एक जब्छी करते हैं और जब स्वतंत्रता का अफ्विकार किया जाता है तो उसका रिदे दुखते भर जाता है और जब वो सीमाव को तोड़ता है तो हमारा रिदे रोज से भर जाता है क्या इसा नहीं होता कर दिए एक दूसरी की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आवशक्ता ही नहीं होती अर्पाथ जिस प्रकार स्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंद की आत्मान है तो एन विचार कीज़िए सतेविक मनुष्चे के जीवन में ऐसा ख्रण अवश्चे आता है जब सारे स्वफ सारी आशाएं सारे द्रिश्ट वस्थ हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही विखर जाते हैं एक और धर्म होता है और दूसरी और सुख किसी को धर्म तंकट में जब धर्म का वहन ही तंकट हो और धर्म का त्याग ही तुख हो विचार कीजिए कभी किसी स्वजन के विरोध सत्य बोलने का अफसर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दर्यद्रता के समय सरस्ता से चोरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्ति शाली राज नेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है सबके जीवन में ऐसी घटना बनती ही रहती है अधिक्तर लोग ऐसे किसी कंड को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाते हैं हमें किसी प्रकार के संगर्ष का अनुभव ही नहीं होता है सहजता से सुख की और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्ती गुड़ की और खिची चली जाती है वास्तव में घर्म संकट ताक्ट इश्वर के निकट जाने का संड होता है यदि हम तंगर्षों से भैवीतना सुख की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रहें तो इश्वर का साक्टातकार दूर नहीं पवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकास की और उस्ता है पवन से जुखने वाली हाँ वही भूमी पर रह जाती है अर्थाग घर्म संकट से यदि हम संकट को ही टाल दूर तुक तो मिलता है जीवन बढ़ता है किन्तु क्या चरित्र नहीं जूपता क्या आत्मा दरिद्र नहीं हो जाती क्या इश्वर से अंतर नहीं हो जाता तो एम विचार की जब भी किसी की आशा और इक्षा भंग होती है तो उसका इर्देक प्रोध से भर जाता है जिस वेक्ति को वो अपना अपराधी समझता है उसे दंड दिने का प्रेत्न करता है पर क्या हमारी इक्षा या आशा का भंग होना क्या सदा ही किसी का अपराध होता है इक्षाओं के अपूर्ण रहने के तो कई कारण हो सकते हैं कुछ तो तंजोग के कारण अधुरी रह जाती हैं और कुछ नियती के कारण और कभी-कभी इक्षाओं का स्वरूप ही ऐसा होता है कि वो स्पून नहीं हो पाती बिना परिस्थती पर विचार किये किसी को अपराधी मान लेना न्याय नहीं क्रतिशोद है न्याय का अधार तो दयार करुणा और क्रतिशोद का अधार क्रोज अंधार अर्थार प्रिदे में करुणा धारण किये बिना किसी के अपराध के विशे में विचार करना किसी को दंड देना क्या अपने आपने ही अन्याय नहीं स्वयम विचार कीजिए झाल आज का निर्ने लेना चाहते हैं भविष्य में सुख मिले भविष्य सुरक्षे थो ऐसे निर्ने आज लेने का प्रेत्न रहता है सबका आप अपने जीवन को देखिए क्या आपके अधिकतर निर्ने के पीछे भविष्य का विचार नहीं होता और हो भी क्यों ना अपने जीवन को सरल और सुख में बनाने का प्रेत्न करने का अधिकार सबका है पर भविष्य तो कोई नहीं जानता केवल कलपना ही की जा सकती है तो जीवन के सारे महत्वपून निर्ने कलपनाओं के आधार पर ही करते हैं हम क्या निर्ने करने का कोई तीसरा मार्ग हो सकता है विचार कीजे सारे सुखों का आधार धर्म है और वो धर्म मनुष्य के रदे में बसता है तो प्रतेक निर्ने से पूर्व स्वयम अपने रदे से ये प्रश्न वश्य पूछ लेना कि ये निर्ने स्वार्थ से जन्मा है या धर्म से क्या इतना परियाप्थ नहीं? भविश्य के बदले धर्म का विचार करने से क्या भविश्य अधिक सुख पूर्ण नहीं होगा? स्वयम विचार कीजिए भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष रिदे में आज एक्षा होती है और यदी पूर्ण नहीं हो पाती तो रिदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक्षा पूर्ण होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तो जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शन का नाम है अर्थात इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव पर हम ये जानते हुए भी इतना सा सक्ते समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मर्णों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम यूजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदी हम भिदे में उतार ले कि ना हम भविष्य देख सकते हैं ना ही भविष्य निर्मित कर सकते हम तो केवल धैरे और साहस के साथ भविष्य को आलिंगन दे सकते स्वागत कर सकते हैं भविष्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वयम विचार कीजे सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्चे आता है कि सत्य कहने का मिश्चे होता है रिदय में किन्तु मुख स्वे सत्य निकल नहीं पाता है कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वेम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते है नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्थात जैसा हुआ ता वैसा केवल बोल देना समानने सी बात किन्तु कभी कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भए लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मन दूसरे को दुख होगा ये भए भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है क्या हमने कभी विचार किया है जब है रहते हुए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भायता का दूसरा नाम है और निर्भाय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भायता आत्मा का स्वभाव है अर्थाज क्या प्रतेक शंड सत्य बोलने का शंड नहीं होता परमपरा में धर्म बसता है और परमपरा ये ही धर्म को संभालने का कारे करती हैं ये सकते हैं पर क्या केवल परमपरा ही धर्म है? विचार कीजे सत्य तो ये है कि जिस प्रकार पाशान में शिल्प होता है उसी प्रकार परमपरा में धर्म होता है इस पत्थर में शिल्प है ये पत्थर शिल्प नहीं शिल्प को जागर करने के लिए उसे तोड़ना पड़ता है अनावश्यक भागों को दूर करना पड़ता है ठीक उसी प्रकार परमपराओं में धर्म ठूंडना पड़ता है। जिस प्रकार इंद्र पूजा की परमपरा को तोड़कर गोवर्धन पूजा का धर्म ना धूंडा जाता तो यादवों को उनकी मुक्ति का मार्क नहीं मिल पाता। अर्थात परमपरा को पूर्टा छोड़ देने वाला धर्म से वंचित रह जाता है। और परमपरा का अंध अनुकरन करने वाला भी धर्म को प्राप्त नहीं कर पाता। कहते हैं हन्स के पास नीर्ख शीर विवेक होता है। दूध में निले पानी को छोड़ कर केवल दूध ही ग्रहन करता है। तो क्या सच्चा धर्म प्राप्त करने के लिए रुदे में ज्यान से जन्मा विवेक आवश्यक है। और ऐसे विवेक के बिना जिसे धर्म मान भी लिया जाए, जो वास्तव में धर्म ना भी हो, ऐसा भी तो हो सकता है महाभारत का ये युद्ध, महाभारत की ये कथा, अनेक सत्यों को प्रस्थापित करती है आंतम सत्य ये है, कि अलगपन और घिन्नता ही अधर्म का मूल है और एकात्मता, एकात्मता ही धर्म का आधार कैसे, स्वयम विचार कीजिए मनुष्य का हृदय, सुख की आशाओं से, सत्ता और संपत्ति की एक्छाओं से घिरा रहता है सदा किन्तु सामानने रूप से, मनुष्य अपने माता पिता, संतानों, भाई वहन या पत्नी के साथ, उचित बहवार ही करता है, कोई अन्याय नहीं करता है वो सुख और संपत्ति को समान भागों में बाट कर भोगता है क्योंकि वो ये जानता है कि उसके सुख का अधार है उसका परिवार मनुष्य ये भी जानता है कि उसका सुख समाज दे आता है किन्तु वो समाज के साथ अन्याय कर लेता है समाज का शोशन कर लेता है क्योंकि वो समाज को अपने सुख का कारण नहीं मानता ओटसमाज को अपने सुख का साधन मानता है बेध है तो सारण और साधन नहीं नानुष्य को जब ये बोध हो जाता है कि सारा संसार परमात्मा का ही रूप है प्तेग जीव परमात्मा का ही अन्ष है कि अर्फाज कोई पराया नहीं सब अपने कि सारा संसार अपना ही है अपना ही परिवार है तो ग्रोध का कोई कारण ही नहीं रह जाता सारे संगर्ष सारा वैर सारा प्रतिशोद नश्ट हो जाता अंतर में परमात्मा और संसार में एकात्मता यही धर्म का मूल से ध्धान वहा भारत की ये यात्रा क्रोध से बोज की यात्रा है हिन्नता से एकात्मता की यात्रा है भूमी परवास करने वाली प्रजा जब तक इस महभारत की कथा को अपने स्मरणों में जीवित रखेगी तब तक ऐसा विश्वन्स उन्हा नहीं होगा वे भी शक्ति इसकी महत्ता का वस्त्र हरण नहीं कर पाएगी इस यात्रा में मेरे साथ प्रवास करने वालों को मैं अभिनंदन देता उनके हिदे में हर्म का बीज स्था कल्यान हो तंसार का कल्यान हो ओम सहनाववतू पीश्वर हमारा रक्षन करें सहनों भुनक्तू हम सब मिलकर सुक्पोगें सहवीर्यम करवाव है एक दूसरे की लाखें प्रयाद करें तेजस्विनाव धित्मस्तू हम सबका जीवन तेज से भर जाए मावित विशाव है परस पर कोई द्वेश या इशा ना हो ओम शान्ति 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 झाल